तो दोस्तों, सब्जी, दाल, दूध, दही और रोज़मर्रा की चीज़ों की महँगाई की मार से अभी आप उभरे भी नहीं होंगे कि आपकी जेब पर कैंची चलाने की एक और तैयारी शुरू हो गई है। नया मसला पेमेंट से जुड़ा हुआ है, यानी आपके पेमेंट में पड़ने वाली है महँगाई की मार। अब आप कहेंगे, भाई सीधे सीधे बताओ ना, बातों की जलेबियाँ क्यों बना रहे हो?
हाँ ये कर लो पहले।
तो दोस्तों, बात ऐसी है कि हमारी आपकी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन चुके यूपीआई पेमेंट की पॉपुलैरिटी की बड़ी वजह यह है कि इन पर आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता। लगता है अब इसी चीज़ को नज़र लग गई है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई इस चीज़ पर गौर कर रही है कि क्या यूपीआई ट्रांजैक्शन पर उसे कोई चार्ज वसूलना चाहिए। ये सारी बातें हम इस वीडियो में बताएँगे। तो दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आरबीआई इन संभावनाओं को तलाश रहा है कि पेमेंट सिस्टम पर लंबे चौड़े निवेश पर इन्हें रेगुलेट करने पर होने वाले खर्चे को कैसे निकाला जाए। इसके लिए रिजर्व बैंक के डेबिट कार्ड पर प्रति ट्रांजैक्शन फीस और यूपीआई आधारित फंड ट्रांजैक्शन पर चार्ज लगाने की सोच रहा है। आरबीआई ने पेमेंट सिस्टम में चार्जेस पर डिस्काउंट पेपर में इस मामले में आम लोगों की राय मांगी है। यही नहीं, इस पेपर में आरबीआई ने आरटीजीएस पर किए जा रहे चार्जेस के पक्ष में बात रखी है। आरबीआई ने कहा है कि आरटीजीएस यानी रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट पर उसका भारी भरकम निवेश हुआ है और ये आम लोगों का ही पैसा है। ऐसे में ये चार्जेस कमाई का जरिया नहीं है। इस पेपर में आईएमपीएस पर भी चार्ज लिए जाने की संभावनाओं की बात की गई है। खैर, वापस लौटते हैं यूपीआई पर, क्योंकि ये हमारे रोजमर्रा के लेन देन का सबसे बड़ा जरिया बन गया है। तो रिजर्व बैंक ने अपने पेपर में है कि फंड ट्रांजैक्शन सिस्टम के तौर पर यूपीआई बिल्कुल आईएमपीएस जैसा ही है। ऐसे में ये तर्क दिया जा सकता है कि यूपीआई पर भी फंड ट्रांसफर ट्रांजैक्शन के लिए आईएमपीएस जैसे चार्ज लगाए जाने चाहिए। आरबीआई ने अलग अलग अमाउंट स्लैब के लिए अलग अलग चार्ज लेने की संभावनाओं की बात की है।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
यानी आने वाले वक्त में आप यूपीआई का इस्तेमाल फंड ट्रांसफर करने में करेंगे तो आपको इसके लिए चार्ज चुकाने के लिए तैयार रहना होगा। दोस्तों, यूपीआई को national payment corporation of India यानी एनपीसीआई चलाती है। इसकी रेगुलेशन आरबीआई करता है। बीते वर्षों में यूपीआई से पेमेंट करना लोगों का सबसे पसंदीदा जरिया बना हुआ है, क्योंकि इसमें कोई भी ट्रांजैक्शन चार्ज नहीं लगता है। देश के दूर दराज के इलाके हों या सब्जी रेहड़ी वाले, हर किसी को यूपीआई ने कारोबार करने में बड़ी सहूलियत दी है। तो दोस्तों, इसके आंकड़ों पर भी नजर डाल लेते हैं। 2016 में यूपीआई के लॉन्च होने के बाद से इस साल जुलाई में यूपीआई के जरिए 6 अरब ट्रांजैक्शन हुए हैं, जो कि इसका अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। जुलाई 2022 में 6.28 अरब यूपीआई ट्रांजैक्शन हुए हैं। रुपये में देखें तो इस दौरान 10.62 लाख करोड़ रुपए के ट्रांजैक्शन यूपीआई से हुए थे। जून के मुकाबले वॉल्यूम सात दशमलव एक छह फीसदी बढ़ा है, जबकि वैल्यू टर्म में ये मुकाबला चार दशमलव सात छह फीसदी का है।
सालाना आधार पर जुलाई 2021 के मुकाबले 2022 में वॉल्यूम करीब दो गुना बढ़ गया है, जबकि वैल्यू टर्म में ये इजाफा पिचहत्तर फीसदी बैठता है। दोस्तों, अक्टूबर 2019 में पहली दफा यूपीआई ने एक अरब ट्रांजैक्शन का आंकड़ा पार किया था। जीरो से एक अरब ट्रांजैक्शन का सफर यूपीआई ने तीन साल में तय किया। इसके बाद एक अरब ट्रांजैक्शन में बस एक साल का वक्त लगा और दो अरब से तीन अरब ट्रांजैक्शन तक पहुंचने में यूपीआई ने बस दस महीने का ही वक्त लिया। वहीं चार अरब ट्रांजैक्शन प्रति माह तक पहुंचने में बस तीन महीने ही लगे। यूपीआई ट्रांजैक्शन की सफलता की कहानी इन आंकड़ों में साफ नजर आती है और यही वजह है कि आरबीआई की नजर इससे कमाई करने पर है। खैर, हो सकता है कि हाल फिलहाल इस पर चार्ज भले ना लगे, लेकिन देर सवेर यूपीआई ट्रांजैक्शन पर पैसे चुकाने के लिए आम जनता को तैयार रहना होगा। तो दोस्तों, ये सब चीजों का भार सिर्फ आम जनता पर ही पड़ेगा।
हम गधे हैं।
सरकार और आरबीआई को इन फैसलों के बारे में पहले जरूर सोचना चाहिए। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।